हेलो एवरिवन मैं हूँ लेलीता और आप लोगों का सेविन स्टर किचन पर स्वागत है ये केक आप किसी भी छोटे मूटे ओकेशन पर बना सकते हैं इसके रिजल्ट बहुत ही अच्छे होते हैं इस केक को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर यह दो पारले जी बिसकित ले लिए हैं अगर आप अपने अकोरड थोड़ी सी कम या जाधा कर सकते हैं अब बिस्किट्स को हम एकदम बारीक पीस लेंगे, इसका हमें एकदम फाइन पाउडर त्यार करना है, तो ये मैंने पीस लिया है, अब इसे हम छान लेंगे, ताकि अगर इसमें कोई भी बड़ा पार्टिकल है, तो वो भी निकल जाए, और इसके साथ हमारा जो ये पाउड होता है, उतना अच्छा हमारा केक बन कर तयार होता है, लास्ट में अगर आपको लगए बड़े-बड़े दाने बच गए हैं, तो आप इने पीस लेजिए, वापस से इसमें मिक्स कर सकते हैं, अब मैंने यहां पर ये 5 इंच की केक टिन ले लिए है, इसे हम ग्रीस कर लें तो केक टिन हमारी अब ready हो गई है, इसे अभी हम side में रख देते हैं, आज ये केक में cooker में पकाने वाली हूँ, क्योंकि ये ज़्यादा तर सकप के घर में available होता है, तो इसे भी हम preheat होने के लिए रखेंगे, चार चमच मैंने यहां नमक लिया है, ये नमक में आपको थोड केकर रख सकते हैं, या फिर अलुमिनियम का धकन हो, कूकर को जो अब हम preheat होने के लिए रखेंगे, तो ये जो धकन है, इसमें से सीटे और रबर को हम निकाल देंगे, तो चलिए फिर अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं, अब मैंने यहां पर दो चमच रिफाइन ओयल लिय है, दूद हमें ठंडा ही लेना, यानि रूम टेंपरेचर पे लेना है, थोड़ा-थोड़ा करके इसमें हम दूद डालेंगे, और मिक्स करेंगे, इसमें आपको लगबग आधा गिलास दूद लग जाएगा, थोड़ा-थोड़ा दूद डालते जाएंगे, और मिक्स करते जाएंगे यह देखिए बैटर हमारा आल्मोस्ट रेडी है अब इसे आप गिराएंगे तो यह लंप लंप में गिरेगा तो इस तरीके का हमें नहीं चाहिए हमें चाहिए कि फ्लोइंग कंजिस्टेंसी में हो इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा दूद और मिला रहें इसे घोलते वक्त आप ज़्यादा जल्दी वाजी ना करें थोड़ा सा धीरे धीरे इसे घोलें तो अब वापस से हम बैटर को गिरा कर देखेंगे एक तार में गिर रहा है यानि कि यह रिबन जैसे बना रहा है एक फ्लो में तो कुछ इस तरीके का ही बैटर हमें चाहिए था एक गिलास में से आदा गिलास दूद अभी भी बचा हुआ है अब इसमें हम बेकिंग ले लिया है और आधा चमच मैंने यहां पर ले लिया है बेकिंग पाउडर यह हम इसमें डाल रहे हैं अगर आपके घर में बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोड़ा नहीं है तो आप इसमें आदा चमच इनो डाल कर भी एक बना सकते हैं अब यह देखें मिक्षर जो है थोड़ा सा गाड़ा हो गया है तो मैं इसमें एक चमल दूद और मिला रहें बैटर अब हमारा परफेक्टली रेड़ी है तो केक्टिन में इसे ट्रांसफर कर लेते हैं केक्टिन में जब भी आप बैटर टांसफर करें तो यह ध्यान रखें कि आधे केक्टिन से ज्यादा आपका केक्टिन ना भरा हूँ तो फूलने के लिए केक को थोड़ा सा स्पेस चाहिए होता है हलका सा इसे हम टैप करेंगे ताकि इसमें अगर कोई एक्स्ट्रा एयर बबल है तो वो हट जाएं अब इसे हम कूकर में रखेंगे बेख होने के लिए तो अब हमने जो कूकर रखा था प्रिहीट होने के लिए उसका धकन हम हटाएंगे और इसमें हम बहुत ही ज़्यादा सावधानी के साथ अपना जो केक्टिन है वो रखेंगे, ढकन को हम लगा देंगे, अब आदे घंटे तक केक को हम पकने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, आदे घंटे के बाद हम चेक करेंगे कि केक पका की नहीं, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ, केक को पकते वे लगबग आदे घंटे हो गए हैं तो चलिए कुकर को खोल के देखते हैं केक पका के नहीं तो इसमें मैं ये एक स्टिक डाल कर देखूंगी ये देखे एकदम क्लीन बाहर आई ये इसका मतलब केक पक गया है फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे और केक को हम बाहर निकाल लेंगे इसको तुरंती आप बाहर निकाल लें वेट ना करें बिल्कुल भी और बाहर निकाल के इसे हमें ठंडा होने के लिए रखना है बहुत ही सावधानी से निकालना है बहुत ही ज़्यादा गरम होता है तो हाथ भी जल सकता है केक अप ठंडा हो गया है तो चलिए इसे डिमोल कर लेते हैं ये देखें साइड से इसने अपने आपी छोड़ दी है तो एक प्लेट पर हम इसे पलट लेंगे और हलका सा टैप करेंगे वाओ ! ये देखें कितना अच्छा केक बनकर त्यार हुआ है बहुत ही ज्यादा स्पॉची है और इसमें अाची खासी जाली दिख रही है ये ज़ कि इसका टॉप हे इसे हम कट कर लेंगे तो ये देखें का हमारा रेडी है बहुत ही ज्यादा यम्मी लगता है ये आप चाहें तो इसे इसी तरीके से खा सकते हैं या तो फिर इसे सजाने के लिए आप इसमें थोड़ा सा पैसा और लगाईए लाइक इस पे Choco Spread लगाए तो इसे थोड़ा सा और सजाने के लिए हमें इस पर थोड़ा सा और खर्चा करना होगा तो चलिए इस पे थोड़ा सा हम Choco Spread भी लगादेते हैं Choco Spread मार्केट में बहूत ही easily available होता है अगर आपको आफलाइन नहीं मिल रहा है तो मैं आपको लिंक भी दे दूंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप उनलाइन भी खरी सकते हैं तो मैंने ये चोको स्प्रेड लिया है ये दिखे अब हम इसे अपने केक पर लगाएंगे तो ये देखे थोड़ा सा चोको स्प्रेड लगाने के बाद ये कितना सुन्दर दिखने लगाire और इसका टेस्ट भी कई गुणा बढ़ जाता है इस तरीके से अगर हम चोको स्प्रेड लगा देते हैं तो मेरे पास थोड़े से स्प्रिंकलर रखे हुए थे चोकलेट स्प्रिंकलर यहां में इस पर इस तरीके से डाल देंगे कई अझ कई बाता हुए थे चुट अबाइण बाता हुए टुटे चुटे लापरा रखे हुए लाव हुए लापरा यहां में इस पर मारी बाता है झाल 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 झाल